नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 29 नवंबर 2023 बुधवार का दिन है। अगहन माह का कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि और नक्षत्र मृगशिरा। साध्य नामक योग बन रहा है। जीत मुहूर्त नहीं है। राहु काल का समय दोपहर 12 बजे से दोपहर एक तीस तक। राहु काल के समय में कोई भी नहीं और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। तो वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए वैसे ठीक है, अपने स्वास्थ्य का लेकिन बहुत ध्यान रखिएगा। और आज साधारण सी बातों पर दाम्पत्य जीवन में विवाद हो सकता है, परिवार की थोड़ी चिंताएं हो सकती है, इसलिए सांसारिक बातों में आपका आज मन नहीं लगेगा। सामाजिक कार्यक्रम में किसी भी तरह का कोई भी इशू हो वहाँ से हट जाएं। आज कहीं भी किसी भी तरह का टेंशन ना लें, मानसिक चिंताएं हैं और ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपके वाणी के जरिए दिखेगा, इसलिए बाहर निकलिए इन चीज़ों से और पॉजिटिव रहकर अपने कार्यों पर ध्यान दीजिए। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया वक्त है, आपको टेंशन नहीं लेना। आज लाभदायक अवसर मिलेंगे। कोई सरकारी मामला रुका है उसमें भी गति आज आ सकती है। और दूसरी तरफ आज के दिन आ, दिन के दूसरे भाग में शुभ सूचना मिलने की भी योग है, लेकिन जल्दबाजी में कोई भी निर्णय आज नहीं लेना है, नहीं तो बाद में पछतावा होगा। बेवजह का खर्चों पर कंट्रोल रखें और आज क्रोध पर कंट्रोल रखने की भी आवश्यकता है। क्रोध तो बिल्कुल भी ना करें, गलत लोगों की संगति से पक्का हानि होगा, इसलिए ऐसे लोगों से दूर रहिए। और आज आ, कुछ ऐसे कार्य जो आपने सोचा नहीं था वो हो सकता है। दाम्पत्य जीवन का थोड़ा सा रिश्तों का ध्यान रखें। पारिवारिक समस्याओं को अगर सूझबूझ से आप निपटाते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ता हुआ दिखेगा। किसी दोस्त के साथ पार्टी करने का मन बनाइए देर शाम। और ऑफिस में जो काम करते हैं खासकर बॉस का सपोर्ट मिलेगा, लेकिन आपको भी पहले बी पॉजिटिव होना होगा। और देखिए ऑफिस में किसी भी तरह का विवाद ना हो, इसका खास ख्याल रखिएगा। वैसे अगर आप जॉब करते हैं अपने लक्ष्य को निर्धारित करें और फिर आगे बढ़ें, धीरे धीरे ही सही पर हर जो आपके एम है उसको पूरा करने के लिए हर सीढ़ी आप चढ़ते जाएंगे। नौकरी कर रहे हैं, कोई बढ़िया खबर है। आज देर शाम घर में कोई मेहमान आ सकते हैं। वैसे तो लव लाइफ में अगर आप हैं, लव रिलेशनशिप में एक दूसरे को गिफ्ट देंगे, रिश्तों में मजबूती आने के भी योग है। तो अभी तक आपने जो भी कार्य करने की सोचे हैं फेरबदल थोड़ी करनी पड़ सकती है। और दूसरा, युवा वर्ग जो है निवेश और खर्च दोनों में ताल मेल बनाकर चलें। वाणी में कड़वाहट बिल्कुल भी ना रखें, जितना मीठा रहेंगे उतना ज़्यादा चीज़ें आपके पक्ष में आएगी। और स्वास्थ्य के मामलों में एलर्जी की समस्या हो सकती है, बिना डॉक्टरी सलाह का कोई भी दवाई मत खाइएगा। वैसे लव लाइफ अच्छा है। और आज क्या ना करें, आज के दिन जल्दबाजी में निर्णय बिल्कुल भी ना लें। पारिवारिक जीवन में सुख शांति है, दोस्तों के साथ खूबसूरत पल बिताएंगे, मान सम्मान देर शाम बढ़ता हुआ नजर आएगा और मित्रों और परिवार का सपोर्ट मिलने से आत्मविश्वास भी बढ़ेगा।
बस थोड़ा सा हृदय में उथल पुथल है, उस पर कंट्रोल कर लें तो सब कुछ अच्छा। और आज खर्चों पर थोड़ा बेवजह के जो खर्च हो रहे हैं उस पर कंट्रोल रखें। हरे फल का दान कर दीजिएगा, शुभ रंग सफ़ेद, भाग्य साथ निभाएगा बासठ प्रतिशत और भाग्य अंक चार है। तो जो आपकी लाइफ की परेशानी है, साबुन की बुलबुले की तरह छूते ही खत्म हो जाएगा, इसलिए ज़्यादा छोटी छोटी चीज़ों को लेकर चीज़ों को बड़ा मत सोचिए। और प्रेम के मामलों में उत्तम है, लेकिन तोल मोल कर बोलिएगा। धन्यवाद। हम।